जान्यवाद लेहर जी अभी हमने निखिल जी के और लेहर दी के ओपनिंग दिमार्ट्स में वो कॉंटेक्स्ट आज के इस डायलोग को बहुत अच्छी तरसे रखा है और मुझे लगता है कि जैसे जैसे हम इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे वह इसके विपिरन पहलू हमा हम लोग खुद भी एंडिश होंगे उस डिस्कुशन से और आप लोग सब के पार्टिस्पेशन से मुझे लगता है कि यह मत्तपूर्ण विशय समसब के सामने और देश के सामने आएगा मैं साउट एंट इस एस्या फॉंडेशन का बहुत आभारी हुँ कि उन्होंने इस म कि इंपॉर्टेंस जैसे जायर जी ने बताया कि यूएस और ग्लोबल कंट्रीज आज महसूस कर रही है उसको हमारे सामने ले क्या है देविंदर जी का जो ज़जबा है वो तो हर्दम इस कार्ण को आदे बढ़ाते में साब्सक्राइब करना विश्यों को समझना ग्राउं करना चाहता हूं यश्वन्त राणा जी मेरे साथ जो आज जिनका समाल की हम लोग करेंगे उनका भी अभी नंदन है अपने विनीता जी विनीता यादर जी एंड जस्किन एंथनी जी उनको हम लोग सुनेंगे इसाथ सामने भी कुछ मैटकोन व्यक्ते अर्विंद गौर ज जो टॉपिक है उसके मैं ग्रीफली कुछ बाते काऊंगा और जो ग्लोबल परस्पेक्टिव डेमोक्रेसी बहुत मैटकून विशह है इसके लिए भारत के परिपेक्ष में हमें लोगों को जरूर देखना चाहिए मैं पीछे कॉंस्टिउशन की कुछ किताबी भी पढ़ भारत का सभीदान बहुत मैं अच्छे जंग से लिखा गया है उस वक्त के जो लीडर्शिप थी मैं पढ़ भी रहा था और भी कई इस्टोरियंस को भी पढ़ा और भी लोगों को पढ़ा जो की अथर्टी माने जाते हैं कॉंस्टिउशन से वो लोगों में इस पस्ट काया कि सबस्तार अगल लेवल पर भारत के साथ आघे बढ़ रही है और उसने बहुत सारे हमारे जो लक्ष उस्वा के समीदान के निर्माताओं में हमारे सामने रखे थे जो अल्टिमेटली डेमोक्राटिक सेटप में एचीव करने के लिए महतुपों थे उन सब को आज हम बहुत हद तक एचीव कर पारें और मैं उन लोगों का भी आज बहुत अभिननन और आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि बहुत समीदान उन्होंने हम लोगों को दिया उस समीदान के बगैर को भी भी डेमोक्रेसी इस तरफ फलीबूत नहीं हो सकती पाकिस्तान भी स्वत्तंत हुआ उसे भारत का पार्टिशन का दुखान को हिस्सा था लेकिन उसकी स्थिति और आज भारत की स्थिति में अगर देखें तो महित्पूर्ट बदलाव यह है कि हमने एक डेमोक्रेटिक कांट्री के रूप में अपने आपको स्टैब्लिश किय और यह एक महित्पूर्ट है क्योंकि ग्लोबल परस्पेक्ट्रों को जब हम देखें तो यह जो परत है कि प्रजातंत्रिक मूल्यों के साथ जिस देश ने जिस तंटी ने अपने सक्ता को लागू किया और जहां पे प्रजातंत्रिक मूल्य नहीं है उसके ग्रोथ में पाकिस्तान से अलग हुआ और आज ग्लोबली क्योंकि मैं इकनॉमिक्स का विशह देखता हूं आपकी जनता पार्टी में वह देखता हूं को आज वहां पर डेमोक्रेसी वाइट्रेंसी है बंगला देश में सब्सक्राइब होने के बाद भी जिस तरह की इकनॉमिक ग्रोथ बंगला देश में हो रही है वह अपने आप में यह स्ट्रेश करते हैं कि डेमोक्रेसी प्रजातंत्र अब बहुत में तरीके से देश के विखास के लिए योगतां करता है और बढ़ाता है दूसरी बात में यह कहना चाहता हूं कि जब हम डेमोक्रेसी की पार्थ करते हैं तो इंपोर्टेंट्स इंडेमोक्रेसी इस पार्टिसिपेशन इन पॉलिसी मेकिंग जैट आंजिए पूले यह सत्ता का एक अवदार्णा एक अडिस्टेटिटिव स्ट्चर तो है बहुत ह लेकिट आंधि लोग की हम कैसे इंड करते हैं लेकित पालिस्टिवमेश की करते हैं सतके हैं सतके और ऊड्सपीपिशपव देमोरेसी के में प्लिए पीपोल्स पार्टिस्पेशन in एक परटिस्पेस्पेश Alyskis McGee lawmaking that is very important unless the people's opinion and aspirations are not taken into consideration into the lawmaking democracy cannot flourish and democracy cannot deliver so the thing is participation of the common man to the last person to the downtrodden to the backward people or all geography area people they have to have a share in the power of us tell you how much structure was it is living down here I may have a global level where I have to go establish the democratic country and the experience of global level expound and the experience of people who have been to the people who have been to the institutions they are very important and I must say that we are an institutional failure there were many differences with we had a thing on many issues इंस्टिउशन हैं इन सब लोगों ने जो इंस्टिउशन के वह बहुत मैं कुंपे और उसी ने वाइटेंसी हमारी डेपरेटी में लाइए और आज हम उसके साथ सब्सक्राइब कर रहे हैं और ऐसाली है कि भारत ने इनुनिया दिन उसी कंफेक्स इन एंट इंडिया इनिया विसके नुक्राइटेंने शिर्ड शॉच्टिउशन के पेरिदेंसों आज हैंच है अग्या इंस्टिऊशन करेंशन देन्या दिव इन प्रतिशतार्ड था पर्सेटव इंडिया नुन सिर् education, penetration was low and even the highly, we had highly diversified society, child religious, beliefs ko dethlo, languages ko dethlo, culture ko dethlo, kan paan ko dethlo, traditions ko dethlo, India is a very diversified country, so these were very big challenges, a poor country, not very well educated at that point of time, seen the subversion of more than thousand years, by Mughal invaders and different invaders, even British invaders, uske paas, we have become a very vibrant democracy and that is because the ingredients into Indian culture and tradition were very well entrenched, democratic, the thought process was very well entrenched, and I also want to say that the Lord has also given us to our language, that we don't have to learn a democracy and constitution from the country, we have to learn democracy and law and constitution, the law and constitution, etc... But we have a long history of 2005 years where Gandhraj उसर मैं ते जो सांकिर सांकिर कम्यूनिटी सी लिच्चवी कम्यूनिटी से जिसको कॉर्तम बुद्ध जहां से बिलॉं करते जे महां पे एक रिपॉब्लीक से, everybody used to participate. So we had a strong tradition of democratic institution and thought process in the country. We did not need any lessons at all. तो इतने diversified difficulties के बार भी हम लोग successful इसलिये होगे कि हमारे पास बहुत अच्छा historical background था. और मैं इन तो बाते और कहूंगा, क्योंकि मैं law भी पढ़ता हूं, construction भी पढ़ता हूं और प्रदान्दी जीने एक challenges अभी सामने रखे हैं हमारे बोदी जीने कि भीरे भीरे जो new technologies आ रहे हैं वह जो है, those technologies have the capability of disruption. चाहे वो social media हो, they have the potential of disruption. अभी 18 तारिक को पाल्यामेट में क्रिप्टो करेंसी पर भिल आएगा, क्रिप्टो के blockchain पर जिस तरह से आएगा, we have the long discussions on those on that bill, तो surely they can disrupt any country and democratic process. तो इस जो इनकी जो disruptive potential tendencies हैं उसको भी global level पे हमें एक global initiative लेना है, चाहे taxation laws हो, चाहे terrorist money का flow हो, उन सब चीजों को, तो मुझे लगता है कि वह एक smartphone विशय प्दानमंती जे हम सब के ताहने रखा है, इस चीजों के भी हम आगे discuss कर सकते हैं, करना भी चाहिए, और ultimately, जो मैं यह जो जो कहना चाहता हूं, कि जिस चीज पर मैं विशय पर आके अपनी बात को समात करूंगा, वह है कि जो आज का विशय है वो बैंक्टूं इसले है कि Indian experience on democratic, building democracy, building democratic institutions, etc. and bringing success to the whole process of economic, all round developments in economy, politics, have surely lessons for the global, global platform, LNR and countries to learn about. और ऐसा और उस एक्स्पीर जब हम भारत के experience को देखते हैं, तो उसकी historical analysis करना बहुत जरूरी है, ब्लोबल लेवल पे आप देविशन जी इसको जरूरी इसको जरूरी इसको जरूरी इसको जरूरी परस्पेक्टिव पे जरूरी निकालेंगे, मुझे लगता है कि जो भारत के 1947 की इतिहास के बात अभी जो किशुत्तर बर्श है, ऐसा नहीं कि जो शुरूरी मैंने जो चैलेंगे बताए इसको कहते हमने ओवरकम किया, कि जो चैलेंगे फ्यां किया इसके पात हमारे पास थेश में चैलेंजेश आयती और उन चैलेंजेश को हमने कैसे मीट आट हुँक्या, विश्ट पीब्स विल आप विए बड़नी तो अवरकम, मंडल कमिशन का बहुत बड़ा चैलेंग्स उस समय आया मैं उसमय तो काफी एक्टिव था कोष्ट इंची के पाद जब यह सारा उसे नाइटीन एटीपाइट के आसपास था वह था दूसरा में जो सबसे पहला चलेंग्स जब हम सतन्त हुए थे उस समय आर्टिकल अब एक्सेशन को साहिं करने के कारएंट सर्दार पटे रिती जो हिस्टोरिकल परनुक्टेशंस हैं वह भी बहुत बड़ा लेशन है को लोगल भी हैं नॉट डॉक्यमेंटेट अश्वी शू टेक्सिन लौरा व्यूट अधर अधर पाइसेटर अधर आधर अधर वेन वेल एक्सेशन हैं फिर उसके बाद अभी आपिकल 370 को जो कि हमारे ले निए इस इंटिगेशन का बहुत बड़ा रीजन था उसको हम लोगों ने कैसे उसको ऊवरकम किया इवन आयोध्या मुह में पांसो साल का पुरा आंदोलन था जिसमें कई लोग शहीद हुए उस आंदोलन को भी 1992 का इश्यू ले लो या भी आयोध्या मंदिल का भव निर्मान हो र रहे हैं फिर आर्टिकल काई बार आर्टिकल 356 जो यूस हुआ हूआ हूँ दफैरल स्ट्ट्टर अधियर वेडर इस देर आफंफ्लिक्स बिट्वीन सेंटर अंड शेट वेडर इस पांपरेटिव फैरलिजम और कॉंपिटिटिव फैरलिजम यह वारे दी सबसे महत्रपूर्ट चैलिंग मैं आपके सामने रखना चाहिए वह कभी नहीं भूलना चाहिए वह था 1975 का एमर्जेंसी जब कॉंग्रेस और इंद्रा गांधी को देश और कभी मां कुनी करेगा मैं खुद भी उस वह तीन मैंने जेल में था आर्भी में पढ़ता था तेर सब्सक्राइब को नापकूर जेल में रखाता था तो वह 1925 का इतिहास हमें नहीं बिलना चुलिए और अगर इंडियन डेमोक्रेसी की हिस्टोरिकल ग्लोबल परस्पेक्टिव में अगर हम देखे तो ग्लोबली वी आप्रिशेटेट फॉर वर डेमोक्रेटिक अचीवमें लेकिन हमारे को जो मार्क मिलता है वो 98% का है 2% मार्क हमारे डेमोक्रेसी में कटे हैं वह है इमर्जेंसी के करण अगर वहां पे कलेक्टिव लोगों का इतना ज्यादा सामुईता से उस आंदोलंग को खड़ा नहीं किया होता लोगों ने भारत पे देश की जन्ता ने तो इमर्जेंसी के पाथ हम लोगों हमारे यहां पर प्रजातांतर नहीं होता तो उस चीज को भी हिस्टॉरिकली लोगों को जानना चाहिए कि एक बार जब पूरा डेमोक्रेसी को सब्वर्ट करने की इंद्रागांदी ने कोशिश की तो सारा देश खड़ाओं के यहां तक उ सब्सक्ति कि आप सारे देश में पूरा मेरा इक चक्त्र डाजयी और बोलने की उमध करता सम्क कि इंग्रेटें्न था हम लोगों ने खत्रम किया दूसर सुस्थ है जाधा केशा का एष्टर चाहे जुनीशरी और लेजिस्लेशन का और फिर मीडिया का मीडिया के लोग में हमारे साफ है जब यह जो पिलर्स और एक दूसरे के ऊपर तो यह अलग चैलेंजिस क्रियेट होते हैं वहल्स भी हम लोगों ने फेड़ती हैं तुमकों हम लोग अल्टिमेटली सेट आउट कर करते हैं और यह सारे भी बात है और अब मैं भी बात को इस बात से खतर करोगा कि जब भी जो जुरिस्टूडेंस अगर लौ को हम देखें लॉज इन इंपॉर्टेंट फिलर प्रॉस्टूशन तो एक होली कुख है हमारे समीधान में तरजाते के लिए लेकिन जो हमारे कान लौन है वह उस चीज़ को एक्स्प्रेंट करते हैं किस तरह से सरकार चलेगी किस तरह जनता चलेगी किस तरह भूल रहेगा तो उसमें जनरली अगर आप रूमन इस्ट्री लौ मेकिंग अगर देखेंगे तो उसमें यह होता है कि जो लौ बनते हैं वो हर्दम सॉवरीन को पावर दे देते हैं तो अगर लोग जो लौ के अधर लौमेंकिंग में कॉमन मैं कलेक्टिव विल अगर नहीं आई जनता की बात नहीं आई जिए पार्लिमेंट को सॉबरेनी की हमने लौ मेकिंग में जो की इलेक्टेट बोरिये एकांटिटी जो है और उस चीज़ से हमने बचके रहना चाहिए जो पॉलिटीशन पॉब्लीक रिप्रदेटेटिव कितना भी कह दें जो एकांटिटी हमारे पांच साल के अंदर उनकी पिक्स की गई है गहार डेमोक्रेसी के लिए में ना यूरोक्रेसी में ना जुडिश्य में मीडिया में वह एकांटिवीटी सिस कि इसको हम सब लोगों ने कलेक्टिवी संसर की गरिमा को प्रोटेक्ट करना बहुत आवश्यक है यही कीज़े मैं अल्टिमेटली बात करना चाहता था आप सब के पास और यह कहें कि मैं अपनी बात को समाथ भी करूगा कि यह जो लेसंस है इंडिया के डेमोक्रेसी के यह पूरे विश्यों को बहुत मैट्रपूल इनको जानचारी दे सकते हैं और मुझे लगता है आज का यह डायलोग जो है इच अच्छा है हम लोगों के लिए इस लास इसके लिए बहुत सारी चीज़े सामने लेके आएगा और अगर हमने इसका डॉक्त मिखाला तो जरूर हम लोग बहुत बड़ा पंटिबुशन देश के लेके लिए बहुत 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 नहीं है जिए कार नहीं को शुक्त बहुत संटर्नदेर, Prydia 10 0 घाजिद भ्हुत खलगारे नहीं कि एविए तो बहुत बड़ा बातोर्श 스트와 टार्फे Pfizer डल चानलच सने के लिए। सी लिएक एकी सान bestक्ता बालम mint所नhern क्योंमीन आवने प्राइस्टेट प्रिण्याओ करें और हम एक प्राइस्टेट है फॉटोर वे प्राइस प्राइस करें है